बचो और बचाओ, शाका हार अपनाओ, जान बचाओ, देश बचाओ, देश के वीरो आगे आओ चाओ, शाका हाओ, खिश सुन्धात को अचाओ, यह पुदिया, चाओ लगे भीरो आओ, शाणग़ाओ, शाण। के नाथा नाथ क्रपाशे वक परकीजे मन की डोल रोक प्रबुधीजे जै गुर्देव शर्व समर्थ शर्वत रश्मानिये परमकुजी गुरुजी महाराज उपस्थे सभी सर्षंगी धन पेमी बच्चे कथा बच्चियों गुरु महाराज की अपार्टया महरगू 28 अक्टूबर 2017 को शुरेंदर नगर के आप सभी प्रेमियों का सर्षंग के माध्यम से दर्षन का उशन मिला है आप लोगों के उपर भी उस मालिक के किरपा महरबानी हुए या आप लोग अपने अपने ग्रहस्ती से ग्रह के घर के जंजार से समय निकाल पाए और यहाँ पर सर्षंग सुनने के लिए आए पहले के समय में बराबर ग्रहस्त शर्षंगों में जाया करता था और जब सर्षंग मिलता था तो आज की तरह से परिशानी नहीं थी कथा भागवत परवचन यह तो अलग सी है और शर्षंग अलग होता है शर्षंग में लोक और पर लोग दोनों बनने के बात बताई जाती है कथा परवचन तो पुराने इतिहास को दोहराया जाता है माव भोषं पर बारे मुदरा बाता है और तो इनके अंसार चर्म के लिए लोगन के प्रणा दी जाती है लेकिन उस काम करने लोक कम करते हैं जाती है करने करते हैं सर्षंग जब में दा था तर इस बाग को जब पकर यह थी है अंको संधा कर्चे पक डिया जाता है तो koy 물론 कं की लिजाते है जों दो दो प्रत्लों करिया मानल प्को कह रच्छायादो रकर चोट्य ही आजन ककि शवान की ने मिल पारह्या कानी होगने और की रितिशत पिर की घर्शत siellä जब नेचोटिया त है मथा प्रब॓क शोय दूसरे दिये के गॉर्ट करने द्वामाची खतम अुछेवकों रूता है स्वेग सा लॉत्वर गाले ना कर जिसे न मतला और लिए नम्र जाथा भिłकों्षै कि स्थेरो मनली कहा तुर को तुने ताफ्यापर। किसी मेज नहीं लेका खेजमत न करो, इंदार न करो, जब न एक दिल के वोगों न छोटे हैं, जो ठेलेना, जो ठेलेना, जो ठेलेना, जो ठेलेना जोठे रोजन कुंचलेना। हर बात करते हैं, और दोश पर दोश बोश दे चले जा रहे हैं, अब आज उस बात को समझें, कि जब सत्य का बोश बावत था, जो चला जाए तो निकाई जाए, लेकिन जो गर्तन दो दिया उसके लिए गाना, इंसा अत्या लोग नहीं करते थे, हर दू पर रह्म करते थे, ता बिस्मिल्लाहे रह्माने रहिम, अनि वो मालिक रह्मान, कहें मुसल्लम इमान, रह्मान मुसल्मान, जिसके अंदर मुसल्लम इमान, जिसके अंदर मुसल्लम रह्म होता, वो मुसल्मान होता है, का जया धर्म कर बसे शरीरा, ताकर रक्षा कर जया धर्म, तो जया भाव जानवनों को तो मार काथ रहे ही हैं, लेकिन इस मामव मंदिल को भी लोग जाहा दे रहे हैं, जो कुझा इवार्थ पहले हैं, उस मालिक ने बक्षा, इसी को गिरा दे रहे हैं, देखो, अब इस वक्त पर आपको कहीं जाना हो, तो को होगे भाई जेव में रुपया पैसा रख लो तब निकलो ने तो पता नहीं कहां रुपना पड़ जाए कहां खाएंगे कहां रहेंगे पहले ऐसा नहीं था कोई किसी के दर वाजे पर पहुंच जाता है तो वो खुश हो जाता था कि महमान नहीं बगवान आदे और आतिछी कि महमान के तरह से बगवान के तरह से सेवा करता है खाने की और रहने के किसी को सिंता फिकर रहती ही नहीं थी भुजरू लोग होते थे घर के तो उस बगद पर ये ट्रेंड बस का साधन इतना नहीं था पैदा लोग चलते थे तो रोटी बना करते हैं और डलिया में रखके मचके में पानी लेकर जाते हैं जधर से लोगों क वोग एंपाना जाना रहता था वहां बैठ जाते हैं और लोगों को भुल डूला कररके रोटी खिलाते पानी पिलाते थे ये जबधा बहुत था उस वक्त जिल दिमाग का सही रहता था प्यूंकि खान पान सही था साकाहारी लोग जजाधा होते थे एक कहर्णकCSण भVENधा जो निसान के अंदर है वो बेमेल नहीं होता था बेमेल का मतलब क्या होता है मनुषष शरीर ये बनाया गया किसके लिए अनाज खाने के लिए फल फूल खाने के लिए उसे जो खुण बनता है उसे शरीर का सेस्टम सही धंग से चलता है और जानुरों का जम्मान्स खा लेता है, और उससे जो खून बनता है, तो वो खून टालमेल नहीं खाता है, तो तरह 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 की बीमारी आजाती है, बुद्धी खराब हो जाती है, खून स्रही तो बुद्धी खराब होती है, तो खून का दौरा तेज हो गया, ब्लद प्य बढ़ गया, तो दिमाग इनका काम नहीं करदा है, बुद्धी काम नहीं कर रही है, तो आब आब इस वार को समझो, कि खोन बेमेल हो गया, बीमारियां बढ़ गया, बुद्धी खराब हो गया, आब आजी, जो मूल मंत्र है मनुषिका, महनत और इमानदारी की कमाई, वो करन शान्ती मिलती है, लेको एक समय ऐसा था, कि जब एक कमाता था, और दस खाते थे, अब दस कमा रहे तो भी नहीं पूरा पढ़ रहा है, आय हत्या लगी हुई है, पूरा परवार कमाने में लगा हुआ है, ना आने समय लोग खाने का सुख चेक से मिला, और ना परवार का र देता है, तो उसका क्या कारण है, कि जो बरकत थी, वो चीज खतम हो गई, हाविश बहुत बढ़ गई, लालच बहुत बढ़ गया, उस मालिक पर से लोगों ने विश्वास खतम कर दिया, कि जो पैदा होने के पहले, मा के अस्तन में दूर भाद देता है, उस पर अगर वि ना शिक बनाया, ना इसाई बनाया, ना ब्रहमण बनाया, ना छत्रे बनाया, ना सोद्र बनाया, ना भैस बनाया, उसने क्या बनाया, इंसान बनाया, और इंसान के लिए सारी चीजें बनाई, तो सब उसी के बंदे हैं, तो का गया जगर करेने चाकरी, और पंशी करेने का आधास मलूका कही गए और सब के दाताराम, सब को देता है, सब को, एक बाद लक्षमी जी ने विश्नु वगान से कहा, का आप तो पालन करता हो, आपको लोग कहते हैं कि सब को आप खिलाते हो, और फिर आप खाते हो, तो बोले, हाँ, बिलकुल, शब करेते हूं, तो उन्होंने क्या क्या था, लक्षमी ने, एक छोटी सी डिब्डी में एक चीटी को बंद कर दिया था, तो उन्होंने उसको जब बंद कर दिया तो सोचा, कि इसको कहां से मिलेगा, इसको तो हमने बंद कर दिया, तो बोली कि, आपर में देखो, 56 क्रोर एडबंशी थे, लेकिन कोई भुखा रहता था, जो समय का भोजन था, आज की तरह से ये चाठ चपार, अवे चाओ मीन, माई मीन, ये सब कुछ नहीं था, उस समय पर सादा ही खाना खाते थे लोग, लेकिन सब को मिलता था, भुखा कोई नहीं था, तो अवे समझेट सब को पर देने वाला होता है, नहीं होती है तो अवे घृगां भुखा जाती है, तो करत रच्रब्य का पालन जब आरमी करता है, तो अन्य उसको पर ज़रूर मिलता है, तो कहा कि आपने सब को दे दिया, बोले दे दिया, तो गई बड़े घमंड से, अन में उस डिब्वी को उठा करके लाई और शोची कि अभी खोल करके दिखा दूँ कि इसको नहीं बिला इसको मनिबन कर दिया था तो कोल करके जब देखा तो उसमें एक छोट आसा चावल का तुकड़ा पड़ा हुआ था हर्टी वही खा रही थी उस ही को जश्र किसे खा रही थी तो कहने का मतलब यह wszें देनेवला मलिक होता है में उस पर पर बिष्वास हट जाता है तो वही कहता है आप तुम जबढ़ साइदती अब कर लो जितना कर सको और ओस पर दुष्वास करके और आपनी कर्म को कर्टभी को करता जाता है तो अनि बरकत में जाती है देखो इसमें कोठियां बहुत हो गई दर्वाजे पर कारें खड़ी हुई है एक एक आदमी के लिए एक एक कार है लेकर कुछो कर्जदार कितने हैं पांच करोर दस करोर पहले कर्जदार होते थे कोई किसी के सामने हाथ में पहलाता था कहते थे मर जाओं मांगू नहीं बर जाओंगा लेकिन मांगूंगा नहीं किसी के सामने मांगने से ही छोटा बनना पड़ता है और अब कर्जदार लेना सान बन गए गर में कूछ नहीं है पहले क्या था गर में मामला ठोस रहता था गर गरीब से गरीब, घर की औरतें, दोडो के जो चानी, एक एक पाव सोना पहनती थी, जूते चपल बले न पहर में रहते रहे हूं, कपड़े बले पटे पुराने रहते हूं, लेकन ये चीजें ठोस रहती थी, ये क्या हैं, ये ठोस चीजें हैं, बने का स्रिंगार, और बिग आजते हैं, तो सुन्दरदा बढ़ जाती है, पुर नंगाार में खड़ा हो जाया, तो आच्छा में लगेगा, और रफरत पहन बढ़ जाती है, तो कहते हैं, बने का सिंगार, अँ बिगड़े काउपका, डिगड़े का मतलव है, अँ और वही लालका बुमार होग्ड़, पैसा नहीं है, तो सोन बेड, चारी बेच करके दवा करा दो, खेट जमीन का जो लगान है नहीं दे पा रहे, पैसा नहीं रहे गा, फसल नहीं हुई, अब यह है कि कुलक्की हो जाए कि निलामी हो जाए, बेच करके दे दो, तो यह चीजें तो थी पहले थोस थी, और अब द जब नहीं समझ पाए मानो धर्म को, जब नहीं सर्संग में गए, जब संक नहीं मिला, सर्संग नहीं मिला, तो आप समयलो जो असिला काम था, मनुष्य शरीर के पाने का, उसको लोगों ने छोड़ दिया, और उसी शरीर के लिए ही सब कुछ उसी तरस से करने लग गए, कि छोड़ करके दुनिया संसार चले जाते हैं, तो मनुष्य भी अगर वही काम करने लग जाए, तो मनुष्य और पशू पक्षियों में अंतर क्या रह जाएगा, तो आब आब ये समझो, कि मनुष्य शरीर किस काम के लिए मिला, मनुष्य शरीर मिला बगवान के बजन के लि स्वर्ग और वयकुंट का अनंग लेने के लिए ये मनुष्य शरीर मिला, क्योंकि वो जो अनहाद वेदवानी हो रही, खुदाई आवाज गई भी आवाज इसको कहते हो, जो 24 घंटे हो रही, वो केवल इसी मनुष्य शरीर में ही सुना जा सकता है, जो अंतर में प्रकास और अंतर में जो नजाजा दिखाई पड़ रहा, जो फुलोरियां छोट रही, और फूलों के गुच्छे और फूल के बाग बगीचे, और वो सुन्दार ट्रा जिस पर आणि समय लो के महर के ऊपर आणि कंगुरे बढ़ियां सुन्दार बने हुए, और मल्यों और मोटिय कंगुरे बने हुए, और उसमें अनि कहीं भी गंजगी नाम की महल में चीज नहीं, और चर्ड़े चर्ड़े में रोष्णी कोई हायलोजन ट्यूग लाइद, गैस बढ़ती नहीं जल रही, तो आब आब यह समझो, कि इसी मनुष्य शरीर के अंदर वो चीज नहीं दिखा खाने का इंटिजाम शरीर के लिए, खपड़े का इंटिजाम शरीर के लिए, गार मकान बनाओ शरीर की रक्षा के लिए, बाल बच्चों को पाल पोष्ट के बढ़ा कर, पढ़ाओ लिखाओ कि दो रोटी कमा करके लाएंगे खिलाएंगे शरीर को, लेकन सोचो, कि यह शर या बाप दादा जिसको बना के आपको दे करके गए यह उनका हुआ ना उनका हुआ जो बाप दादा कहते थे मेरा घर मेरा घर मेरा घर और ना आपका ये घर होगा ना ये धन संपत्ति जो आप इक अठा करने में लगे हुए हो आपकी और ना उनकी हुई जिस जमीन को आप जोटाई करके अन्य पैदा कर रहे हो, इसी को कितने लोग जोटाई करके अन्य पैदा के खाये और दुनिय संसाल से चले गए, इस चुछ को क्यों नहीं सोत रहे हो, कि भाई, जब वो चले गए, तो हमको भी जाना पड़े ही, जोको एक सेक, बल्वान, धन्वान, मान, प्रत एक सेक राजा महराजा आए, एक सेक रेखो अवतारिक शक्तियां और संत मात्मा भी आए, राम जैसे बगवान आए, किस्न जैसे बगवान आए, कबिर गोश्वामी पर्टु नानक जैसे संत आए, इसी मनु शरीर में आए, लेकन उनको भी छोड करके जाना पड़ा, साब यह वहां कहीं जाता है उपर, यह सोरग और बयकुंठ में शरीर नहीं जाता है, और यह गंदगी जाती है, गंदगी यह जो कर्म इकथा करते हैं, वह जाती है, अच्छा बुरा समयजो सब चूडता है, यही पर, जब ए जिव आतमा अपने घर, अपने वतन, अपने मालिक के पास पहुंचती है, अच्छाई और बुराई का, अनि समयजो की फल को मिल जाता है, बुरा कर्म जब करते हैं, तो नरको में जाना पड़ता है, काते जाते हैं, सडाय जाते हैं, गलाय जाते हैं, तपाय जाते हैं, अनि सजा मिलती है, जो इस चीज को नहीं समझ पाते है कि बजन के लिए पूजन के लिए शरीर मिला इस चीज को यह नहीं समझ पाते हैं कि इस शरीर के लिए देवताता रस्ते हैं नर्समान नहीं कौनों देहीं जीव चराचर जाचते हैं जितने भी चरोर अचर के जीव हैं सब इस मनुष शरीर को मांगते रहते हैं क्योंकि वो स उनके अंदर ऐसा रास्ता नहीं है कि स्वर्ग और बैकुंत के उपर जो ब्रह्म पार ब्रह्म काल महाकाल लोग हैं उनमें जा सके तो जिस शरीर को यह उता मांगते रहते चार अचर के तो मांगते रहते हैं तो यह शरीर हमको किस लिए मिला इसका उद्रे से जो नहीं समझ पाते हैं उनको कहा आंतर दुख अधाई आखिरी वक्ट में बड़ी तकलीफ होती हैं उनके जो जीवात्मा है यह अनि अमराज पर दूट निकालते हैं जो संत होते हैं जब उनकी इक्षा होती है अपने प्राण को निकाल ले जाते हैं शरीर को ही छोड़ देते हैं च मेराण सॉष्मना फोड़ के निकलते हैं इंगल्लाा सॉष्मना यह तीन शारीर को चलाते हैं यह चक्र चलाती है। गुदा चक्र यह जो टट्टीकी जगा है वहं चक्र चलता है शहारदल कमल का है। गानेश इस लीका वहां रस्थान Dat comprar इ horns ते उन्दिर्स रशभ। यहां पर विश्वमो लक्ष्काश्थान बताए गया। वर हेजने चक्र शिव पाड़ति कास्थान बताया गया और क्षु चक्र आद्या माब शक्ति जो प्र ascation बताया गया. ये चक्र शिजेर को चलाते हैं, अवि इंगला-पिंगला सुष्मन यह ति नाडियां छलाते हैं तो सुष्मना फोड़ करके अपने प्राणों को साधक सित होते हैं निकाल लेते हैं जब समय पूरा होता है समय सब का निश्यत है शांसों की पूजे सब को एक जैसी मिली है खर्च करने के अब इसको जो जैसा खर्चा करता है बैठे बारा चले अठारा सोवे से छतीस अरट करिया से दूनी हो गई कह गई कभ जगनीश बैठने में कम खर्चा होता है सोने में ज्यादा होता है चलने मे से छोड़ देना पड़ेगा अब जो साधक से होते हैं प्राण उनके सुष्मन पोड़ कर निकाल लेते हैं और जो धर्मनिस्थ होते हैं धार्मिक लोग होते हैं उनके प्राण कान से मुह से आंक से निकलते हैं और जो पापी कु कर्मी जी होते हैं उनके प्राण निकलते नह यम्राज के भैंकर्ट रोत आती हैं। हवो दोगरी मुण्डर मशाल ले करके, और वो महार महर करके खूट कूट करके तक्ट्टी और पेशाप के राएस्ते से निकालते है। तो कि बुस्य लोगो का ट्ति पहसाब हो जाता हैं contingent बड़ता हो जाता है जम्मार पड़ती है नो भखता है भर्ष्ट भध्ति यजिए अमार प्तियए अजिए प्राण्रत प्रणों जोलते है जो जो जोदे है गर्ष्ट Nग्ति उत .... क aos बहुतारीे, हमना फर लेकितों दो करता हूं, आर graffiti भाखतली बहुता है। रहां यह से बहुताई है। έχει क्षटकाथ मेरी भात्राहताание। रहुता अज को भून पानी होयता है। समझ जो कर दो आंग होता है। लो एकुन जब खथाम हो तो देखता है। आजमी के अंदर तो कहते हैं खून चड़ो आइसे ही खून पानी हो जाता देखते ही तो ताकर खटम हो जाती है और रोता है लेकिन ठीक से रो नहीं पाता जबान टुटली हो जाती है उस समय पर अशे सब लोग खड़े रहते हैं जितने भी रिष्टेदार हैं परिवार के अच्छे डाक्टरा पंडित मुल्ला पुजारी सब खड़े रहते हैं कोई बचा सकता है कोई नहीं बचा पाते हैं तो वो यम्राज के दूट इसको खाली करा ते और खाली करा करके पिशाच का शरीर मनुष्चरीर जैसा ही होता है उसमें बंद करके शियासी हजार जोजन बंद लूपर में यम्पूजा आट नरग अरो आज आप बोड़ती सोचते हो कि बाई जोगी काम हम करते हैं उसको क्या कोई देख रहोता है तो चूपके से करते हैं आप वहता कर लो लेकन आप समझें है जसको आप नहीं देख पा रहे हो वो आपमste तो आपके सारी गटविजियों को देखता रहता है और सारी गटविजिया यह संवनोट होती जाती है टेप अब यह यहां पर हमारी आओ जो ते अथा हो रहे है यह जो कैमरा लगा हुआ अगर मैं यह कहूं कि मैं नहीं कहा था तो अब एट अरहा है तो यह दिखा देंगे कि दे जब वो कहता है, कि मनुष्य तो तुमको मिला था विजन के लिए, और तुमने उसे पाप क्यों किया, पैर तो अच्छे काम के लिए जाने के लिए मिला था, बुरे काम के लिए क्यों गए, हार से बुरा क्यों किया, आंक से बुरा क्यों देखा, कान से बुरा क्यों सुना, म तो ऐसे दिखा देगा, ऐसे फोटो लगा हुआ रहेगा, मंच बना रहेगा, और इसी आवाज में सुनवा देगा, तो जब सामने आ जाएगा, तब आप इंकार कर पाओगे, तो आवाब ये समय लो, कि पूरा उसके पास सब रिकॉर्ड होता है, पैदा होने से लेकर के, और समय लो, माजनी तक, टाइम तक का, पूरा रिकार इसमिट लोग का उसके पास रहता है, और उसे क्या अधार परो सजा बोलता है, कर्मों के अंसार, कर्मों का जब से बिधान बना, तरब से जिव फसने लग दिया, ने तो शत्यूग में कर्म का बिधान नहीं था, जब इस स्रिष्टी की रचना हुई, चार लाग केवल मनुष्य बनाए गए थे उस समय पर, और तीस लाग अस्थावर, यह अस्थावर किसको कहते हैं, पेंडर पधे को, और सत्राइस लाग उखमच, उखमच किसको कहते हैं, मनुष्य के पसीने से जो पैदा होते, नौ लाग जल से इस्तना हुई थी, तो उस समय पर सबकी देविद्रिष्टी खुली हुई थी, देविद्रिष्टी के इसको कहते हैं, इन्हीं दोनों आखों के बीच में एक तीसरी आँख है, तो इस आँख से तो आपको दिखाई पड़ता है, लेकिन मुँआ आँख बंद हो गया, व इसे कर्ण में ही वो दिखाई पड़ने लग जाते हैं, जब देविद्रिष्टी खुल जाती है, तो उस समय पर सक्के देविद्रिष्टी खुली हुई थी, अब जब समय पूरा हो जाता था एक लाख बर्ष की उमर थी, अब जब उमर पूरी जाती थी तो अपने वतन, अपने घर माली के पास लोग पहुँ जाते थी, लेकिन जब कर्मों का विधान बना है, तो धेरे धेरे मलीनेता आती गई, और कर्मों के चक्कर में सफ़स गई, अब उसी समझ से कर्म चालू हुआ, तो कितना दिन हो गया आप सुचो, श्रत लोग को, अनि ये कर्युक चल मारी को अनि जब ब 스트ाव हुआ, और उससे पहले, ये आप समझो कि श्रत लोग था है, तो बहुत समझ भी दिए है, तो तब से टो ना मॉलूम कितनी बार, आनि ये आप मुरगा बने भैंसा बने बख़ञा बने, ना मालूम कितनी बार मनुश्य शरीर मिला, ना मारूम कितन मा बेटी बनी बेटी पतनी बनी भाई बाप बना अनि ये तो आपको भी पता नहीं है मा के गर्म में तो ये चीजें दिखाई पढ़ती हैं जब बच्चा रहता है लेकिन जब बाहर आता है तो परदा पढ़ जाता है और पीछे जन्मों का सब भूल जाता है कोई नहीं पीछे जन्म के जो कर्म होते हैं उसको संचित कर्म कहते हैं तो पीछे जन्म के जो अच्छे कर्म होते हैं वो भुगवाए जाते हैं और वोक्त्रे वोक्त्रे सो में पूरा हो गया या वो ज्यादा हो गया तो और वो आगे और उसी अच्छे कर्म के अनुसार और जब मनु तो उसमें वो जोड़ दिया जाता है उसे से उसका प्रारव्द बन जाता है और पीछी के जो खराब कर्म होते हैं वो जो रह जाते हैं भोगने को अनि नर्क जाने से बच गया मान लो और बीच का कुछ अच्छा कर्म हुआ और मनुष चजीर मिल गया तो वो उसके साथ हो बुए को बहुत पैसे वाले लोगों के हां कोई लड़का पएदा हो रहा है कोई ठाब बड़े अढ़िकालि ओंके हां पएदा हो रहा है कोई वच्छा और को परिभ गदोर के होड़़क तो उसके कर्म अच्छे थे अब वो प्रारव्द की जो मिली उसका शही उपयोग जब हो जाता है तो समझ लो कि उसका अगला प्रारण नहीं हुआ धान लक्षमी जैसे मोटी बात आप यह संजो कि धन लक्षमी अच्छी जगा अगर लगाहीं गई तो उससे उसका प्रारुद बन जाएगा ओ ठहर जाएंगी रुख जाएंगी और अगर गलत धंक में लग गया आदट बिगड़ गई और गलत उपयोग धंका लक्षमी का होने लग गया जुआ खेलने लग गया वो समय लोग कि गंदी जगह पर शराग की भठी पर शराग के दुकान पर फेकने लग गया वो नजग देखने वाले के पर के नीशे डालने लग गया लक्षमी को तो जल्दी से खटम हो जाती है जब तक अनि वो प्रारध का अच्छा कर्म रहता है तक तो भोगता है और जैसे वो खटम हो जाता है वर्ष फिर उसी हालत में आज़ता है कंगाली के आलत में और फिर उ से प्राधर करजन का था अब आपको मैं बताने चाहता हूं कि कोई भी यम्राज की तक्लीप से या नरकों से आनि न तो वकील बचा सकता है और ना कोई बचा सकता है और ना कोई स्रीयम पियम बियम बचा सकते हैं ना कोई विजादरी का मुख्या परधान बचा सकता है उस प्राजब रच्छा था पहले का पूरा नहीं भोग पाया था तब तब अनु श्रीर बुड़्डा हो गया छूट गया शांस की पूंजी खतम हो गई तो इज़त जोड़ दिया मनु श्रीर मिलिया किसके घर में जनम हुआ शेट गया अब शेट के यहां जब जनम हुआ तो हम रुपेया तो क्या करने लगा शेट यह मियां यिए का धंदा जबकर जिज्यादा बढ़ती है कि दिमाग से कमाना चाहता है यह मेहनत कं करे कमाना चाहता है मेहनत को 325 करके और दांब ढ़ाने के चकर में रूपए बढ़ाने के चकर में लग जाता आ το जो बैठेह बैठेह पर रुपया देने लग जयाज उनका न लुप 1 जंदम जातेफा है कि अशुरे नेती पर रहा चाहे है तो इसलिए तो गहाप चोरी जुओ अलुग मस खड़ी ब्याज घूस पर नाज और जो चाहे दीदार को याते बस्त निवाई अगर उस मालिक का दर्शन कोई करना चाहता है मालिक से मिलना चाहता है तो चोरी से दूर रहे जुआ से दूर रहे और मस्खरी जानते हूं मजाग कुछ लोगों की आदत होती है साप से मजाग करते रहते साप से तो उससे क्या होता है दिल दुखता है तकलीफ होती है तकाना ये तो दिल खास खुदा का है यह मालिक का बनाए हुआ दिल इसको मत दुखाओ ऐनी किसी के दिल को मत दुखाओ तकलीफ मत दो दिल दुखा करके पर सामच लाओ ने तो नहीं फलेगा जबर्दस्थी ले लेते ना इतना दो तब काम करेंगे इतना दो तब अभी जरूरत पड़ी है उसको किसी सामान के जरूरत है नहीं है तो अब इतने का मिलेगा का भाव है कως पहले कर समय में जब चोड लग जाती थी तो हल्दी बांगते थी तो उसने का हल्दी तो चोट के पिसह साब्छी हुआ है हल्दीआ के गाव कि आपने हमारा काम कर दिया, यह आपके बच्चों के लिए पान फूल के लिए है, तो वो तो तकलीब दे नहीं होता है, उसने खुशी-खुशी दे दिया, लेकिन जो फिक्स कर देते हैं, इतना दोगे तभी काम हो रहा है, तो वो दुल दिल लुखा करके देना हुए, घू अपर ना है, दूसरे किनारी से बचना चाहिए, काजो चाहे दीदार को, जो धर्शन करना चाहता है, उस मलिक का, इससे अनि बच्चे, जै गुर्देव, सरकारी वा गैर सरकारी अनुदान के लिए बिना, सत संगियों के सहयोग द्वारा, जनहित के कारियों में लगी बाबा जै गुर्देव, धर्म विकास संस्था का मुख्याले, पिंग लेस्वर, रेलिवे स्टेशन के सामने, मक्सी रोड, उज्जैन, मध्य प्रदेश में है, यहाँ पर सत संगवा नामदान का कारिक्रम होता रहता है, अतह आप स्रोताओं से, अनुरोध है कि, बाबा कांतजी महराज के आस्रम उज्जैन एक बार परिवार सहित जरूर पधारियेगा, आपके सुझाव के लिए, वाटसेप नमबर 9575600700, जै गुर्देव, जै गुर्देव. जै जै बुरू दे अ जे गुरु देवा, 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 ज जे गुरुदेव जे गुरुदेव झे गुरुदेव कर दो घख प्लीं किल कि दो होगा है